हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं, लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं, हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम, बन जाते बिगड़े कां वैवसवत मनुजी ने बसाया था कौशल परदेश, पावन सर्यू नदी कटटे और खंडे हैं भारत देश कितने ही प्राकर्मी राजा उनके वनसज थे, उन्ही में से तो राजा दशरत भी हैं एक हुए वेदों के ग्याता थे, राजा धर्म के रक्षक थे, बड़े दया लूरण में कुशल और प्रैजा पालक थे इश्वर की भगती करना उन्हें बड़ा ही भाता था, उनके राज में प्रजा को कोई कश्ट न याता था जैसे राजा दसरत थे वैसा सब चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन मायोग्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े कां कर असनान एक दिन राजा लगे देखने दर पड़े श्वयत बाल कुछ आए नजर कभी जो ये श्याम वर्ण लगे सोचने राजा धलने लगा मेरा योवन निह संतान हु मैं ना जाने अब तक किस कारण जो नहुई संतान कौन मेरा वन्स चलाएगा कौन मेरा उत्राधी कारी बन कर आएगा इतना सोच के राजन ने विद्वान है बुलवाए लगे पूछने राजा कौन सायत में किया जाए पुत्रेश्ठी अक्य कर लो पंडित ये बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े का अपने कुल गुरु वशिष्ठ को फिर तो दश्रत ने बुलवाया अपने मन का सारा भेद फिर उनको बत लाया गुरु वसिष्ठ भी हुए अतिप्रैसन मनो काम ना जा पुत्रेश्ठी यग्य करने का है किया विधी विधा बड़ी मनो रम्यग शाला का फिर निर्माल कराया शाम बर्ड का एक गोडा भी गुरु जी ने मंगवाया अपनी तीनों रानियों को राजन ने खबर सुनाई सुनकर के तीनों ही रानी मन में है हर शाई विधी विधान से यग्य प्रारंभ फिर करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में शीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का विध्वान तपस वीरिजी मुनी गड़ कितने यग्य में आएं पवित्र मंत्रों चारण के संग यग्य रहे करवाएं सब के साथ में राजाने हैं मधुर्व्योहार किया यग्य में जितने ग्यानी पधारे हैं आभार किया रिसियों के सानित्य में जब यग्य हुआ संपन भेट किया राजनने सबको बड़ा थान और धन यग्य प्रसाद चढ़ा के राजनने सब में बटवाया अपनी तीनों रानियों को भी है पर साथ खिलाया होंगे पुत्र चार उन्हें पंडित बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्न अयोध्या में श्रीराम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का चैत्र मास के सुकल पच्छ की आई नौमित थी गर्भ से कौशल्या के घड़ी ये राम जन्म की थी शामवर्ण के पुत्र हुए हैं बड़े ही तेजस्वी सुनकर बड़े ही हुए प्रसन राजा दसरत जी फिर तो रानी कैके इको भी एक पुत्र हुआ रानी सुमित्रा ने भी दो पुत्रों को जन्म दिया हर सोलास में सारी नगरी कर रही मंगलगान सबको ही राजा दसरत ने दिया उचित है दान नाम करण फिर पुत्रों का राजन करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का गुरू देव ने बड़े पुत्र को राम चंद्र दिया नाम भरत नाम दे कर मंजले को कर दिया है सुभका रानी सुमित्रा के पुत्रों की फिर बारी आई लच्छमन और सत्रो घन नाम रख कर है रीत निभाई बीते समय के साथ में पुत्र होने लगे बड़े तीनों लोक में चर्चे दसरत पुत्रों के होने लगे जाने लिया ये भोलेने आगे विष्णों के अवतार बाल रूपी दर्शन करने का मन में है विचार बन के मदारी भोले अयोध्या नगरी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में तीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का भोले बने मदारी वानर बन गए हैं हनुमान गली गली लग खेल दिखाने वो तो अयोध्या आन सिरी राम ने भीवानर का खेल देखना चाहां राजा दशरत ने हैं उनको महलों में बुलवाया देखा खेल जो वानर का तो हुए बड़े प्रैसन भक्त और भगवान का देखों कैसे हुआ मिलन सिरी राम ने जिद करके वो वानर रखना चाहां राम दर्स को भोले ने ये सारा खेल दिखाया करदर्शन स्री राम के वो कैलाश को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योगा में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का सिच्छा ग्रहण की बारी आई चारो भाईयों की अल्प काल में अस्त्र सस्त्र की सिच्छा ग्रहण कर ली मात पिता और गुरु सेवा में बड़े वोलीन हुए सीख लिए हैं पाठ सभी एक बार जो बता दिये राम चंद्र बड़े भाई सारे ही कामों में निपुड तीनों छोटे भाई करते उनका अनुसरण चारो तरफ ही फैल गई फिर तो उनकी ख्याती उनके विवाह की अब राजा दश्रत की इक्छा थी गुरू वसिष्ठ को अपने मन की बात बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्न अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां लेकिन बीच में द्वार पाल संदे साल आए हैं विस्वा मित्र राजन आपके द्वार पे आए हैं सुनकर विस्वा मित्र नाम बड़े दसरत जी हर साएं आदर सहित उन्हें दरबार मिलेकर हैं आएं बोले आपके दरसन से हैं हम सब धन्य हुए हुआ राज दरबार भिपावन आपके चरण छुए आने का पर्योजन मुनिवर अब तो आप बताएं खुद को बिछा दू मैं चरणों में अगर आप चाहें विस्वा मित्र राजन को फिर ये बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा है उत्या में शिरी राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाव बन जाते बिगडे का बोले विस्वा मित्र हे राजन मुझे को पता ये हैं रिसिमुनियों को रगुकुल करता आया सहायता है जो मैं मांगने आया हूँ देना है बड़ा कथिन मांगने से पहले राजन तुम्हें देना होगा वचन बोले दस्रत हे मुनिवर तुम मांगो निह संकूत प्राड जाए पर वचन न जाए है रगुकुल की सोच बोले विस्वा मित्र मुझे करना है यग अनुष्ठान मारिच और सुबाहू तानों विगन करे है आवान यग्य हो पूड इसलिए हम राम को चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोत्या में स्रीराम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमरिराम का ना बन जाते बिगडे का राम को मांग लिया तो राजा दस रत भी चकराएं बोले राम बिना है मुनिवर मुझसे जिया ना जाएं चाहों तो मैं चलूं अभी लेकर के सेना साथ अभी राम तो है बालक ना इनकी कुछ आउकार कैसे मुकाबला उन दुष्टों का ये कर पाएंगे क्या होगा जो उनसे युद्ध में हारे जाएंगे सुनके विस्वा मित्र को ये आया है बड़ा ही क्रोध बोले इनकी शक्ती का तुमको भी नहीं है बोध राम लखन को अपने साथ फिर वो ले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े काम रिस विस्वा मित्र के संग आ गए हैं दोनों भाई जो सुमर राम का नहां बन जाते बिगड़े काम रिस विस्वा मित्र के संग आ गए हैं दोनों भाई अती बला और बला नाम की विद्या भी पाई बोले मुन की ये विद्या ये जो भी पाता है इस संसार में स्रेष्ठ पुरुस फिर वो कहलाता है सर्यून अतिक टट पर फिर डाला है डेरा आन राम लखन से बोले कर लो तुम असना नोरधा करके फिर जल पान भी थोड़ा कर लेना विश्राम लेकिन गुरु सेवा को समझा पहला उन्होंने काम करके गुरु की सेवा फिर विश्राम को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते भिगड़े कां जो सुमर राम का नाम बन जाते भिगड़े कां प्लात काल फिर गुरु के संगे वो सर्यों टट आयें एक वनवासी मुनी देख उन्हें नौका है लाए तीनों बैठे नौका में फिर करली नदियां पाए मुनिवर ने हैं प्रकट किया उनका ही बड़ा अभाः सिरी राम ने देखा के घन घोर बड़ा है वन गुरुवर जी से लगे पूछने वो इसका कारण बोले तार का नाम राच्छ सीने है कहरढाया जितने यह मानों थे सब को मार के है खाया कर दो वद तुम तार का का हम यही चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का बोले राम की इस्त्री तो बड़ी होती है को मल कार कराक्च सिमे है कहां से आया इतना बल विश्वा मित्र ने उनको फिर किस्सा सभी सुनाया रिसिमुनियों पे ताड काने है कितना कहर बर पाया करने को बद सिरी राम फिर हो गए है तैयार देख ताड का उनको आई करती चीख पुकार सिरी राम ने उन पे कर दी फिर तो वाड वरसा देख युद्ध को सल भईया का लखन रहे हर शाँ सिरी राम फिर ताड का को पर लोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां विश्वा मित्र बैठ गए हैं फिर तो यग्य करने जुआते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां विश्वा मित्र बैठ गए हैं फिर तो यग्य करने करना चाहां भंग था मारिच और सुवा होने अपनी माया का दोनों ने ऐसा जाल फैलाया यग साला पे है आकास से मदिरमा से बरसाया लेकिन सिरी राम ने उनकी ना चलने दी चाहा राम के हाथों आया उन दोनों भाईयों का का राम लखन को विश्वा मित्र फिर तो गले लगाए बाले कांड ये डी अस पालन है स्रध्धा से गाए फोजी सुरेस भी राम चरण में सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का नाम बन जाते बिगडे का